जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Real News of India में। आपका मेज़बान आशिक जाफरी आपकी खिदमत में फिर से एक बार हाजिर है। तो अभी हम Bandra E me Navpada में यहाँ पर मौजूद हैं और मौजूद होने की वजह मैं आपको बताऊं कि हमारे बीच एडवोकेट, अ, उज़ैफ सिद्दीकी जो, अ, एक बहुत बड़े सोशल वर्कर हैं और एक बहुत बड़े हाई कोर्ट के एडवोकेट हैं और इनका एक फाउंडेशन है Samaj Sevak foundation। उसके माध्यम से ये अपने महकमे में और भी बम्बई में सोशल एक्टिविटीज़ करते रहते हैं, गवर्नमेंट की योजनाओं पे काम करते हैं, लोगों के कंधे से कंधा मिलाकर लोगों का साथ देते हैं, चाहे वो हॉस्पिटल का मसला हो, चाहे वो एजुकेशन का मसला हो। तो आज, अ, 2 अक्टूबर है, आप सभी को पता है जैसे कि गांधी, महात्मा गांधी जी का जन्मदिन है और इस जन्मदिन के खुशी के अवसर पर ये लोगों ने आज भी एक Program लिया है और वो Program था ड्राइंग का। ड्राइंग का Program है और वो बच्चों को इन लोगों ने पार्टिसिपेट करवाया था उसमें। तो कौ-, कौन सी स्कूल्स के, अ, बच्चे थे और कौन सी एज के बच्चे थे और कैसा क्या रहा पूरा Program और क्या कैसे इनकी सोच बनी आज, अ, महात्मा गांधी, अ, के बर्थडे के अवसर पर, चलिए इनसे जानने की कोशिश करते हैं। उज़ैफ सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। हम देखते हैं अक्सर हमारे चैनल के माध्यम से हम सारी तमाम चीज़ें आपकी कवर करते हैं, Samaj Sevak foundation के माध्यम से आप बहुत सारी सोशल एक्टिविटीज़ करते हैं। तो आज भी महात्मा गांधी जी का बर्थडे है और आज आपने, अ, बहुत बड़ा Program लिया, तो उस विषय पर, उस बारे में क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि महात्मा गांधी जी का आज जन्मदिन है। ये महात्मा जयंती हमको एक विजनरी हमको समाज में लाना है उन बच्चों के बीच में। जैसे कि आज हमने Program लिया वो 4 साल से लेके 14 साल के बच्चों के लिए जो एज ग्रुप था, और हमारा जो थीम था वो विजन ऑफ महात्मा गांधी था।
जी। ओके।
विजन ऑफ महात्मा गांधी मतलब जो बच्चों के अंदर एक जागरूकता है कि महात्मा गांधी जी ने क्या-क्या किया हमारे समाज के लिए।
ओके।
जब वो ड्राइंग कंपटीशन के लिए पार्टिसिपेट करते हैं तो वो सोच और वो स्वभाव लेके काम करेंगे।
जी। जी।
तो हमारा काम यही था कि आज गांधी जयंती को इस तरीके से सेलिब्रेट किया जाए।
ये जो बच्चे थे ये कौन, जैसे कि बा-, बांद्रा विधानसभा के अंदर बहुत सारे इंग्लिश मीडियम है, हिंदी मीडियम है, उर्दू मीडियम है, तो कौन-कौन से महकमे के स्कूल के बच्चे थे, क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहली चीज़ मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि सर, हमारे स्कूलों के अंदर भी महात्मा गांधी जयंती के अंदर छुट्टी दे दिया जाती है, तो ये बच्चे आज के दिन इसको हॉलीडे की तरह से बनाते हैं।
जी। ओके।
तो हमने क्या किया कि इस चीज़ में आज के दिन में बच्चों को पार्टिसिपेट कराकर ड्राइंग कंपटीशन का को-, Program रखा। हर हर स्कूल के, हर माध्यम के, हर इंग्लिश हो, उर्दू हो, मराठी मीडियम हो, हर माध्यम के बच्चे थे। उसमें से हमने आ, सारे बच्चों को पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट भी दिया और अदर हैंड में हम बच्चों को प्राइज़ भी दिया, जैसे कि फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइज़ हमने रखा। सारे बच्चों को हमने उनका उत्साह बढ़ाया बढ़ाया।
ओके, तो बहुत अच्छा लगा कि आपने आज महात्मा गांधी jayanti की खुशी के अवसर पर ये प्रोग्राम लिया। और आगे अभी आपका क्या नया प्रोजेक्ट है, क्या नई स्किल्स पर आप काम करने वाले हैं, उसके बारे में क्या बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
देखिए, आने वाले दिनों में हम क्या करेंगे, ये हमारा विजन और मिशन तो बहुत क्लियर है हमारे फाउंडेशन का कि गरीबों के तहत गरीबों के लिए काम करना है, ये तो बहुत क्लियर है।
जी।
और आने वाले दिनों में हमको सिर्फ यही मोटिव हमारा रख कर हम चल रहे हैं कि जो भी काम करेंगे वो गरीबों के लिए और नीचे तबके समाज के लिए हम काम करते रहेंगे।
ओके ओके तो देखिए दर्शकों, किस तरह से इन्होंने अपने बेहतरीन अंदाज में सारी तमाम चीज़ें बताई और इनका लक्ष्य, इनका मिशन, इनका एम यही है इनके फाउंडेशन के माध्यम से कि लोगों को सुल सुविधाएं दी जाए, गरीब तबके के लोगों को ध्यान दिया जाए, जो मतलब जो बेचारे अफोर्ड नहीं कर सकते एजुकेशन उन पर ध्यान दिया जाए, जो गवर्नमेंट की स्कीम और योजनाओं से मतलब, मतलब नहीं रहते, उनको नहीं पता है, उन पर ये लोग उन पर ध्यान देते हैं। तो देखिए ये आज महात्मा गांधी jayanti के इस खुशी के अवसर पर इनका ये प्रोग्राम रहा बच्चों के साथ में। और ये जो पूरा प्रोग्राम जो ज- दर्शाया गया शकील सर Samaj Sevak foundation के माध्यम इन्होंने ये पूरा प्रोग्राम दर्शाया। तो चलिए हाफिज जी से हम बात करते हैं कि क्या कहना है, क्योंकि शकील सर के नेतृत्व में ये सारे लोग इनके फाउंडेशन में बेहतरीन तरीके से सोशल एक्टिविटीज़ करते हैं। तो चलिए इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे क्या कहना है इनका। आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। क्या बताना चाहेंगे आज महात्मा गांधी jayanti पर जो आप लोग ने इतना बड़ा प्रोग्राम लिया बच्चों को लेकर, उसके बारे में क्या कहना है आपका?
मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, शकील सर के नेतृत्व में हम लोग काम करते हैं, तो ऐसा कोई भी प्रोग्राम होता है तो उसमें सबसे बड़ा हिस्सा हमारे शकील सर का रहता है।
जी। ओके। हम्म। जी।
उन्होंने, उनके नेतृत्व में हम लोग चाहे महात्मा गांधी का बर्थडे हो या कोई भी प्रोग्राम हो या गरीबों के लिए काम करना, तो हम सबसे आगे रहते हैं। शकील सर का ये कहना है कि सबसे पहले गरीबों की मदद की जाए, बच्चों की मदद की जाए, हॉस्पिटल में मदद की जाए। तो मैं जहाँ भी अगर ज़रूरत पड़ती है, शकील सर अगर एक कॉल करते हैं मुझे कि हफीज़ ऐसा काम करना है, ज़रूरत है, तो मैं वहाँ पे खड़े मिलता हूँ शकील सर।
जी। जी। ओके, ठीक है। तो देखिए किस तरह से यहाँ पर शकील सर के नेतृत्व में ये सारे लोग काम करके बड़ा खुश हैं और बड़े हौसले के साथ ये काम को निभाते हैं। तो देखिए ये रहा इनका कॉन्सेप्ट, इसी तरह बने रहिए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।